ये देखिए दोस्तों, लग रहा है ना बहुत ही डिलीशियस और यमी कोफ्ते। ऐसा लग रहा है कि अभी अभी हमने ये सब्जी रेस्टोरेंट से मंगाई है, लेकिन ऐसा है नहीं। और मैं आपको एक और बात बता दूं, ये पनीर के कोफ्ते भी नहीं हैं, ना ही ये मिक्स वेज के कोफ्ते हैं, ये है लौकी के कोफ्ते। Hello friends, welcome to sindhi rasoi. Sindhi rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो लौकी के कोफ्ते बनाने के लिए मैंने ली है आधा किलो की लौकी, जिसे मैंने धो लिया। इसके बाद इसके दोनों एजेस को ट्रिम करके इसे पीलर से पील कर लिया है। इतनी लौकी में से दस कोफ्ते बन जाएंगे। साथ ही मैंने लिया है चार बड़े चम्मच बेसन, दो बड़ा चम्मच बारीक कटा हरा धनिया, साथ ही दो हरी मिर्च, उसे भी मैंने बिल्कुल बारीक काटा है, चार से पाँच बड़े चम्मच रिफाइन ऑयल, इससे कोफ्ते काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे। एक छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच भुने जीरे का पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, एक बड़ा चम्मच बिल्कुल बारीक कटा हुआ प्याज, साथ ही एक इंच का टुकड़ा अदरक का। तो कोफ्ते बनाने के लिए हमें सबसे पहले लौकी को कद्दूकस करना है। तो यहाँ पे लौकी को मैंने दो पार्ट में डिवाइड करा है। हम यहाँ इसे बड़े ग्रेटर से ग्रेट नहीं करेंगे, ना ही बिल्कुल बारीक ग्रेटर से ग्रेट करेंगे। हम इसे ग्रेट करेंगे मीडियम ग्रेटर से, तभी कोफ्ते अच्छे बनेंगे। लौकी को चारों तरफ से रोटेट करते हुए हमें ग्रेट करना है। मैंने लौकी को चारों तरफ से घुमाते हुए ग्रेट करा है। जैसे ही इसका सॉफ्ट वाला पार्ट आ रहा था, इसमें से बीज गिरना स्टार्ट हो रहे थे, मैं इसकी डायरेक्शन चेंज करती जा रही थी। इसी तरीके से मैंने लौकी को ग्रेट कर लिया है। तो ये बीच का जो सॉफ्ट वाला पार्ट है ये खुद ब खुद छूट गया, क्योंकि मैंने इसे रोटेट करते हुए ग्रेट करा। अगर मैं इस हिस्से को ग्रेट कर लेती तो क्या होता, सारे के सारे बीज यहाँ पे कद्दूकस की हुई लौकी में मिक्स हो जाते, फिर हमें एक एक बीज निकालने पड़ते, जिससे कि काफ़ी दिक्कत भी होती और कोफ्ते बनाने में भी हमें प्रॉब्लम होती अगर उसमें बीज मिक्स हो जाते। तो इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पे मैंने लौकी को कद्दूकस किया है और अब मैंने इसका जो बीज और बीज वाला हिस्सा निकला था उसे फेंक दिया है। कद्दूकस की हुई लौकी में मैंने डाल दिया एक छोटा चम्मच नमक, इसे अच्छे से मिक्स करूँगी और दस मिनट के लिए इसे छोड़ दूँगी। अगर एक आध बीज आपको नज़र आए तो उसे आप निकाल के फेंक दें। बस जो बातें आपको मैंने बताई हैं उनका ध्यान रखें। लौकी हमेशा आपको रोटेट करते हुए ग्रेट करनी है। जैसे ही बीज का हिस्सा आएगा आपको खुद ब खुद फील होने लगेगा, क्योंकि वो हिस्सा काफ़ी सॉफ्ट होता है। उस हिस्से को आप ग्रेट ना करें। जब तक लौकी में नमक लगता है हम बेसन भूनेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है पैन, पैन में मैंने डाल दिया है बेसन। बेसन को हमें करना है ड्राई रोस्ट। ज़्यादा देर के लिए हम इसे ड्राई रोस्ट नहीं करेंगे, सिर्फ एक मिनट के लिए। जैसे ही बेसन में से खुशबू आना स्टार्ट होगी हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे।
बेसन में से खुशबू आना स्टार्ट हो चुकी है, फ्लेम को मैंने कर दिया है ऑफ और भुने हुए बेसन को निकाल रही हूँ एक प्लेट में। ज़्यादा देर अगर आप भूनेंगे ना दोस्तों तो क्या होगा, जब आप ये बेसन डालेंगे कोफ्ते में तो आपके कोफ्ते कड़वे बनेंगे। अगर दोस्तों आप इसे ज़्यादा भूनेंगे ना तो क्या होगा, जब आप ये बेसन डालेंगे कोफ्ते में तो आपके कोफ्ते कड़वे लगेंगे। और अगर आप बिना भुने बेसन यूज़ करेंगे तब कोफ्ते में टेस्ट ही नहीं आएगा। ये छोटा सा भुना हुआ बेसन आपके कोफ्ते में गज़ब का टेस्ट लेके आएगा। लौकी में भी नमक लग चुका है, इसे मैंने 10 मिनट तक छोड़ दिया था। अब मैं आपको बताती हूँ आप इसका पानी कैसे निकालेंगे। तो इस तरीके से थोड़ी सी लौकी लेके अपने दोनों हाथों में दबाते हुए आप इसका पानी निकाल सकते हैं। लेकिन दोस्तों लौकी में अगर ज़्यादा पानी हो तो ये हमारे हाथों से फिसलती है। तो मैं आपको एक ईजी तरीका बताऊंगी जिससे कि लौकी आपके हाथों से फिसलेगी भी नहीं और उसका सारा पानी निकल भी जाएगा। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक बाउल, उसके ऊपर रखा है इस तरीके से स्ट्रेनर। इसमें डाल दूंगी ये घिसी हुई लौकी। और अब अपने हाथों से दबाते हुए इसका सारा पानी निकाल लूँगी इस तरीके से। मेहनत भी कम और टाइम की भी बचत। ये देखिए, बस कुछ नहीं करना, इस तरीके से अपने हाथों से दबाते हुए इसका टोटल पानी निकाल देना है। देखिए कितना ज़्यादा पानी निकला है यहाँ पे। अब लौकी में से ऑलमोस्ट पानी निकल गया है। तो अब हम इसे अपने हाथों में दबा के बचा हुआ पानी भी निकाल लेंगे। तो इस स्टेज पे लौकी आपके हाथों से नहीं फिसलेगी क्योंकि इसमें पानी की मात्रा कम हो चुकी है। लौकी कद्दूकस हो गई है। ये जो पानी बचा है लौकी का, इसमें आप काला नमक और भुने जीरे का पाउडर डाल के पी सकते हैं एज अ जूस। इसे मैं अपने हाथों से इस तरीके से तोड़ लूँगी और इसमें डाल दूंगी एक छोटा चम्मच कद्दूकस की हुई अदरक। साथ ही डालूंगी चार से पाँच बड़े चम्मच रिफाइन ऑयल। सबसे पहले आपने रिफाइन ऑयल ही कद्दूकस की हुई लौकी में ऐड करना है। इससे क्या होगा, जब आप कोफ्ते बाइंड करेंगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि लौकी बिल्कुल पानी नहीं छोड़ेगी। तो यहाँ पे ऑयल को मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब इसमें डालूंगी चार चम्मच बेसन। ये देखिए, बेसन मैं बहुत ज़्यादा बड़े चम्मच से यूज़ नहीं कर रही हूँ, जो रेगुलर चम्मच घर में होता है जिससे हम खाना खाते हैं वही चम्मच मैंने यूज़ करा है। बेसन को भी अच्छे से यहाँ पे लौकी के साथ मिला लूँगी।
पहले मैंने तीन चम्मच बेसन डाला है, मुझे बेसन थोड़ा सा कम लग रहा है क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर बाइंड नहीं हुआ है मिक्सचर, तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच बेसन और डाला। साथ ही डाल दिया बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हरा धनिया और हरी मिर्च, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच भुने जीरे का पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इन सबको अच्छे से मिला लूँगी। हल्दी दोस्तों सॉरी मैंने वन फोर्थ टी स्पून यूज़ करी है, आधा चम्मच यूज़ नहीं करी है। हल्दी ज़्यादा डालेंगे तो कोफ्ते बहुत ही ज़्यादा पीले हो जाएंगे और फ्राई करते टाइम काले काले से लगेंगे, तो सिर्फ एक चौथाई चम्मच हल्दी ही आप यूज़ करें। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्सअप हो गई हैं। हाथों को मैंने वॉश कर लिया और उसे ऑयल से ग्रीस करा है। अब देखिए मैं आपको दिखाती हूँ उसके कोफ्ते बना के। छोटे बड़े जिस साइज़ के आपको कोफ्ते बनाने हो आप बना सकते हैं। तेल मैंने ऑलरेडी गर्म होने रखा था, उधर से मैं कोफ्ते बना रही थी और इधर से ऑयल भी गर्म हो रहा था। पहले मैं एक कोफ्ता फ्राई करके देखूंगी, अगर ये टूटेगा ऑयल में तो हम क्या करेंगे, मिक्सचर में एक चम्मच बेसन और मिलाएंगे, वापस से उसे बाइंड करके उसके कोफ्ते बना के फिर फ्राई करेंगे तो हमारे कोफ्ते नहीं टूटेंगे। और अगर कोफ्ते फ्राई करते टाइम जब आप इसे बाहर निकालें आपको कोफ्ते ज़्यादा हार्ड महसूस हो तो आपने क्या करना है, मिक्सचर में एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल और डालना है, वापस से मिक्सचर को मिक्सअप करना है और इससे छोटे-छोटे कोफ्ते बना के इसे फ्राई करना है। तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए, फ्लेम रखनी है हाई जब आप कोफ्ते ऑयल में ड्रॉप करो। सारे कोफ्ते मैंने ऑयल में डाल दिया है और अब फ्लेम को कर दिया है मीडियम हाई। कोफ्ते डालते ही आपको फ्लेम को करना है मीडियम हाई और मीडियम हाई फ्लेम पे हम इसे गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। इसे इस तरीके से आप चलाते रहें, लेकिन एक बात का ध्यान रखें दोस्तों, जब आप कोफ्ते डालेंगे तो उसे तुरंत नहीं छेड़ें, एक मिनट तक पहले उसे नीचे से थोड़ा सा पकने दें, उसके बाद इसे इस तरीके से पलटते हुए चारों तरफ से सुनहरा होने तक फ्राई करें और मीडियम फ्लेम रखें। फ्लेम ना ही आपने तेज़ रखनी है ना ही लो। लो और तेज़ के बीच में आपको फ्लेम को सेट करना है, यानी कि मीडियम फ्लेम। देखिए कितना अच्छा कोफ्ते में कलर आया है, बस मैं इसे निकाल लेती हूँ। सारे कोफ्ते हमारे यहाँ पे फ्राई हो गए हैं। अब हम बना लेंगे ग्रेवी। ग्रेवी बनाने के लिए दोस्तों यहाँ पे मैंने लिया है चार बड़े प्याज, जिसे मैंने इस तरीके से बारीक काटा है। आप प्याज को पतले लंबे स्लाइसेस में भी काटेंगे तो कोई इशू नहीं है। दो बड़े टमाटर, इसे भी मैंने बिल्कुल बारीक काटा है। एक छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, दस से बारह कलियां लहसुन की, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटा चम्मच किचन किंग मसाला, एक इंच का टुकड़ा अदरक का, दस से बारह काली मिर्च और आधा छोटा चम्मच जीरा।
पैन में मैंने लिया है दो कड़छी तेल। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें डाल रही हूँ कटे हुए प्याज। प्याज को हम चलाते हुए गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। दोस्तों, यहाँ पे प्याज को हमें पीसना है तो आप इसे बारीक काटें या पतले लंबे स्लाइसेस में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बस प्याज को चलाते हुए हम अच्छे से सुनहरा होने तक फ्राई करेंगे ताकि प्याज में अच्छा गोल्डन कलर आ जाए। ये देखिए दोस्तों, प्याज को मैंने चलाते हुए फ्राई करा है। आप देख सकते हैं प्याज में कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है और बिल्कुल इवन कलर आया है। तो अब हम इसे पीस लेंगे। फ्लेम को मैंने कर दिया है ऑफ। ग्राइंडर जार में मैंने टमाटर डाल दिया है। जो दो बारीक कटे हुए टमाटर मैंने लिए थे वो मैंने यहाँ पे ग्राइंडर जार में डाल दिया है। अब डाल रही हूँ ये फ्राई किया हुआ प्याज। तो सिर्फ प्याज डालेंगे हम, यहाँ पे ऑयल नहीं डालेंगे। साथ ही डाल दिए लहसुन, कद्दूकस की हुई अदरक, काली मिर्च और ज़ीरा। साथ ही डालूंगी बिल्कुल थोड़ा सा पानी, तकरीबन दो तीन चम्मच, और इसे पीस के फाइन प्योरे बना लूँगी। ये देखिए यहाँ पे इसकी एक फ़ाइन पेस्ट रेडी हो गई और पेस्ट आप देख सकते हैं कितनी थिक है। अब हम इसे भूनेंगे। तो वापस से सेम पैन में मैंने डाल दिया एक कड़छी रिफाइंड तेल। ये वही तेल है जिसमें हमने प्याज को पकाया था, तो जो तेल बच गया था वही तेल मैंने वापस इसमें ऐड करा है। अब इसमें डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। जैसे ही हमने डालना है लाल मिर्च, फ्लेम ने रखनी है लो और तुरंत पोर कर देनी है इसके ऊपर ग्रेवी, ताकि हमारे मिर्च जले नहीं। अगर मिर्च जल जाएंगे तो सब्जी का कलर ख़राब हो जाएगा। और मैंने यूज़ करा है आधा छोटा चम्मच कश्मीरी मिर्च और आधा छोटा चम्मच तीखी लाल मिर्च। ये देखिए मसाला यहाँ पे अच्छे से तेल के साथ मिक्स हो गया है। और तुरंत ग्रेवी डालते ही आपने इसे चला लेना है ताकि मिर्च जले नहीं। अब हम इसे भूनेंगे लो फ्लेम पे जब तक कि ग्रेवी ऑयल रिलीज़ ना कर दे। इसी टाइम पे हम यहाँ पे ऐड कर देंगे मसाले, एक छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर,
एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर,
एक छोटा चम्मच किचन किंग मसाला। इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी सब्जी पसंद हो तो आप आधे की जगह एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर यूज़ करें। अब हम इसे ढक के रख देंगे लो फ्लेम पे जब तक कि ये ग्रेवी ऑयल रिलीज़ ना कर दे। इसमें तकरीबन दो तीन मिनट का समय लगेगा। ये देखिए दोस्तों, सारा का सारा ऑयल यहाँ पे सरफेस पे आ गया है। ग्रेवी ने ऑयल छोड़ दिया है, यानी ग्रेवी अच्छे से भुन चुकी है। इसे मैं अच्छे से एक बार चला लूँगी और फ्लेम मैंने रखी है लो फ्लेम, हमें हाई नहीं करनी है। यहाँ पे डाल दिया एक तेज पत्ता, साथ ही डालूंगी एक चम्मच कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी को मैंने हल्के गरम तवे पे कुछ सेकंड के लिए छोड़ दिया था ताकि ये क्रिस्पी हो जाए। हमें इसका कलर चेंज नहीं करना है, सिर्फ इसमें क्रिस्पीनेस लानी है। उसके बाद मैंने इसे डाल दिया यहाँ पे इस ग्रेवी में। कस्तूरी मेथी डालने के बाद हम ग्रेवी को एक मिनट और भूनेंगे। एक मिनट हो गया है, अब मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। तो पानी मैंने उसी मिक्सी के जार में डाला है जिसमें मैंने प्याज टमाटर को पीसा था, ताकि जो उसमें मसाला लगा हुआ है वो सारा का सारा निकल आए। और यहाँ पे मैं दो कप पानी यूज़ करूँगी। दो कप पानी मैंने डाल दिया है। अब इसमें डालूंगी फ्राई किए हुए कोफ्ते। कोफ्ते दोस्तों बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं और यकीन मानिए दोस्तों, आप ये कोफ्ते किसी को भी बना के खिलाएंगे ना तो जो घिए से नफरत करता है उसे भी प्यार हो जाएगा। सब्जी को मैंने कवर किया और कवर करके इसे 10 मिनट तक लो फ्लेम पे पकने देंगे ताकि कोफ्ते सारी ग्रेवी एब्जॉर्व करें और अंदर तक टेस्टी हो जाए। पाँच मिनट के बाद आप एक बार सब्जी को चेक करें। अगर पाँच मिनट के बाद ही कोफ्ते आपको सॉफ्ट फील हो तो आप फ्लेम को ऑफ कर दें। यहाँ पे कोफ्ते को बनने में दस मिनट का समय लगा है। दस मिनट हो गया है। जो हमने ऑयल डाला था वो सारा सरफेस पे आ गया है और कोफ्ते काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट भी हो गए हैं। फ्लेम को मैं कर दूंगी ऑफ और इस पर डाल रही हूँ ये बारीक कटा हरा धनिया। मैं आपको कोफ्ते का टेक्सचर दिखाती हूँ। ये देखिए, देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है हमारी सब्जी। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। देखिए कितने सॉफ्ट कोफ्ते बने हैं, बिल्कुल मेल्ट इन माउथ। और दोस्तों जितने देखने में अच्छे हैं, खाने में उतने ही ज़्यादा टेस्टी हैं। बस कुछ बातों का आप ध्यान रखें, कोफ्ते आपको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करने हैं ताकि सिर्फ ये ऊपर से फ्राई ना हो, ये अंदर तक फ्राई हो जाए। और ग्रेवी आप बनाएंगे लो फ्लेम पे। प्याज को बहुत ज़्यादा डार्क नहीं भूनना है, प्याज बस अच्छे से गोल्डन हो जाए, आपने फ्लेम को ऑफ कर देनी है। तो दोस्तों आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।